अस्सलाम वालेकुम पेरेंट्स, आज मैं सेकेंड वर्कशीट लेके आई हूँ, थर्ड वर्कशीट सॉरी। तो थर्ड वर्कशीट में फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने जो दिया है write the missing number. Write the missing number मतलब जो मिसिंग नंबर है आपको वो कंप्लीट करना है। ये मैंने पहले भी दी चुकी हूँ आपको, तो एक एग्जांपल के तौर पे कराती हूँ। वन टू, कौन से नंबर मिसिंग है? थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव लिखा हुआ है, फाइव के बाद सिक्स, सेवन, सेवन के बाद एट, एट के बाद नाइन, आफ्टर नाइन टेन आएगा। ओके, इस तरह से आप मिसिंग वर्ड, मिसिंग नंबर करेंगे। Question number two, look at the number and says the number in tens and one place. आपके पास टेंस एंड वन प्लेस है, आपको टेंस का कॉन्सेप्ट समझाती हूँ। टेंस मतलब बंच ऑफ टेन, जब मतलब एक बंच ऑफ टेन, जैसे मेरे पास ये colour of ten ten colours इसमें, ये कितना हो गया, एक टेंस हो गया। ओके, अगर ऐसे मेरे पास और, और एक बंच होता, टू टेंस होता, यानी मतलब टू बंच ऑफ टेंस होता। समझ में आ गया? तो इसी तरह से हमारा टेंस एंड वंस। ओके, ये टेंस हो गया। अब मैं यहाँ पर टू एक्स्ट्रा कराती हूँ, टू। अभी मेरे पास कितना हो गया, ये वंस हो गया, ये टेंस हो गया, कितना हुआ, ट्वेल्व पीस हो गया। ओके, इसको टेंस एंड वंस का कॉन्सेप्ट बोल। अब यहाँ पर हमारे पास क्या है, अट्ठा, twenty eight, twenty eight, twenty eight में जो सेकेंड नंबर है, फर्स्ट नंबर जो है वो वंस है, तो हम उसको वंस की प्लेस में लिखेंगे, और जो सेकेंड नंबर है वो क्या है, टेंस है, वो टेंस के प्लेस में लिखेंगे। ओके, इस तरह से आप ये कौन से बच्चे लोग को सम, समझाइए। Okay, question number three, write the number that comes before. Before मतलब उससे पहले कौन सा नंबर आता है। जैसे यहाँ पर टेन, टेन के पहले कौन सा नंबर आता है, टेन के पहला कौन सा नंबर है, एट नाइन टेन, कौन सा नंबर आया, नाइन, यानी बिफोर, इससे पहला। Okay, question number four, write the number after. After मतलब उसके बाद, इसके बाद वाला तो इजी है। सिक्स के बाद क्या आता है, seven. Okay, question number five, look at the picture, circle the plate that is full. आप पिक्चर को देखेंगे और देखेंगे कि कौन सा प्लेट फुल है, विच प्लेट is full, ये वाला प्लेट, उस पर आपको क्या करना है, सर्कल करना है। Okay, question number six, look at the picture, tick the picture which show bear far from the cave.
पिक्चर दोनों में देखिए और देखो कौन से बियर केव से फार है। फार मतलब दूर, दूर, नियर मतलब नज़दीक, फार मतलब दूर, फार दूर, नियर नज़दीक। ओके, जो फार है उसको क्या करना है, एक टिक करना है। Look at the picture, circle the caterpillar that is long. Long मतलब लंबा, शॉर्ट मतलब छोटा, टिंगा। ओके, लॉन्ग जो है उसको क्या करना है, आपको सर्कल करना है। ओके डियर पेरेंट्स, इस तरह से आप अपने बच्चों के लिए वर्कशीट बनाइए Ukg का और उनको घर पे प्रैक्टिस करा दीजिए। Okay, thank you very much.